बिहार के आरा सिविल कोट के बाहर अपराधियों ने पेशी के लिए आएक बुजुर्ग को गोली मार दी है गोली मार दी के बाद मुजुर्ग को इलाज के लिए पास के अस्पताल में भरती कराय गया है वही घटना के सूचना मिलने पर मौके पर पहुची पुलीस जाच में चुट गई है बताया ज़ा रहा है कि घायल मुजुर्ग उद्वन्त नगर थाना छेतर के बेलाउर गाउ के 62 बरसी गोपाल चौदरी है जो पूर में एक हत्या मामले में नामसद आरोपी है बताया ज़ाता है कि कोट में केस के तारीक के दोरान वो सिविल कोट आये थे और उसी दोरान अचानक उन पर ताबर तोर फाइरिंग की गई दिन दहारे हुई घटना से ही थोड़ी देड के लिए मौके पर अफ्रा तफडी मच गई वही अस्थानियों लोगों ने बताया कि कड़ी पाच राउंड फाइरिंग हुई घटना नगर थाना चेत्र के रमना मैदान के पास आरा सिविल कोट के सामने हुई है निदे सिंग के साथ आरा से टीम की डिपोर्ट कि कहां गयते हैं किस लेगा तो कोट के पास किस लेगा थे इंपे केस वा था कि क्या होदा था इसार एक तो गवाई चल रहा था था अहां ना को है वही निए तो इसके बाद क्या हुआ तो कोट के पास बाहर मा रहा है तो यह कोट के पर शकर पूए आपके घाड़ी पर जाए यह तो गवाई हो गया था तारीक प्याइट तारीक होगी लखाता आपन जात रही आए अच्छा का ना मैं चाचा का इकर रामकबाल चाओज़ी घर गर प्टा के लखागँ यह लखागँ जग्वाँ यह सुझ टारीक